मेरा नाम मुबशरा है और मैं हमेशा किचन में रहती हूँ। तो चलिए आज बनाते हैं साथ मिलकर lassi, वो भी पाँच फ्लेवर वाली। और फिर इसे चलते हैं मम्मी के पास लेकर और उनका जानते हैं इसके बारे में क्या फीडबैक है, उन्हें कौन सा फ्लेवर पसंद आया। वैसे आपका कौन सा फ्लेवर फेवरेट है ये कमेंट में बताइएगा। तो चलिए आज की रेसिपी बहुत इंटरेस्टिंग है, पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। इसे बनाने के लिए मैंने सबसे पहले एक भगोने में दही जमाया, उसके बाद इसे फ्रिज में रख के अच्छे से सेट कराया। lassi को इंग्लिश में क्या बोलते हैं आप सब में से किसको पता हो वो मुझे भी ज़रूर बताएँ। अब एक बर्तन में मैंने खूब सारा दही ले लिया है क्योंकि lassi में बहुत सारा दही जाता है और ये बहुत स्वाद बनता है। इसमें हम ऐड कर देंगे जितना हमने चीनी लिया था उनसे आधे से भी कम क्वांटिटी में यहाँ पर हमने चीनी ऐड कर दी है। और इसके साथ अब एक मथानी और फिर इस तरह से आप मैशर ले सकते हैं। मथानी को इंग्लिश में क्या बोलते हैं। और अब इसे हमें करना है ब्लेंड, यानी कि हाथों से इसे मथ लेना है। lassi का जो असली स्वाद है वो इस मथानी से मथने के बाद ही आता है। आप घर में lassi बनाते हो या फिर बाहर से लेकर आते हो ये मुझे बताइएगा और वीडियो को ज़रूर पूरा देखिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो कमेंट करके बताइए, मैं आपके लिए बहुत सारी ऐसी नई नई रेसिपीज़ लेकर आने वाली हूँ। और इसे अच्छे से पाँच मिनट तक आपको ब्लेंड कर लेना है और इसमें से बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है। आपको lassi ज़्यादा पसंद है या फिर नॉर्मल ड्रिंक, ये भी बताइएगा। अब इनमें फ्लेवर्स ऐड करने के लिए हमने यहाँ पर ले लिया है पाँच से छः फ्लेवर, जिसमें मैंने मैंगो का पल्प लिया है, कोको पाउडर को पानी में मिक्स किया है, केसर को पानी में मिक्स किया है और एक मलाई ले ली है। और इसके साथ ही हमने इसके लिए थोड़े से ड्राई फ्रूट्स ले लिए हैं।
रूह अफ़ज़ा ले लिया है और
और आपको और किन किन फ्लेवर्स की lassi banana आती है ये मुझे बताइएगा। यहाँ पर हम पाँच से छः फ्लेवर ले रहे हैं। और अब मैंने यहाँ पर डिस्पोजल वाली ग्लासेस ले लिए हैं, आप कोई भी नॉर्मल ग्लास में इसे बना सकते हो। और अब इसमें हमने दही का मिक्सचर ऐड कर देना है और इसके बाद जितने भी फ्लेवर्स थे मैंने यहाँ पर एक एक करके सारे फ्लेवर्स इसमें ऐड करना शुरू कर दिया है। सबसे पहले केसर ऐड कर दिया है और इसकी खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। आप यहाँ पर एक इलायची का भी फ्लेवर ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं। और अब यहाँ पर मैंगो ऐड कर दिया है तो यहाँ पर मैंगो के फ्लेवर वाली lassi बनके हमारी तैयार हो गई है। अब इसमें हम रूह अफ़ज़ा ऐड करेंगे। वैसे रूह अफ़ज़ा को इंग्लिश में क्या बोलते हैं और आपको रूह अफ़ज़ा पीना पसंद है या नहीं, कमेंट कीजिएगा यार, कमेंट करके अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए। और इसमें मैंने कोको पाउडर वाला मिक्सचर ऐड कर दिया है। यहाँ पर हमारी चॉकलेट वाली lassi बनके तैयार है। और एक lassi हमारी है नॉर्मल फ्लेवर वाली, जिसमें हम ऐड करेंगे दही के ऊपर की जमी हुई मलाई। Malai Lassi में बहुत स्वाद लगती है, आप एक बार ट्राई करिए। ऊपर से ढेर सारे ड्राई फ्रूट्स ऐड करें और हमारी पाँच फ्लेवर वाली यहाँ पर जो lassi है बन के तैयार हो गई है। आपको बाहर की lassi ज़्यादा पसंद है या फिर घर की? मुझे तो घर की बहुत पसंद आती है क्योंकि उसमें हम अपने हिसाब से चीज़ें डालते हैं, लेकिन आज मैंने पहली बार इतने सारे फ्लेवर्स वाली lassi बना के तैयार की है। और देख सकते हैं एक एक lassi बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग बन के तैयार हुई है। इसमें मुझे सबसे ज़्यादा जो डिलीशियस लग रही है वो लग रही है केसर वाली और मलाई वाली। अब इसे चलते हैं टेस्ट कराने मम्मी के पास और उनसे पूछेंगे कि उनको कौन सा फ्लेवर पसंद आया। देख सकते हैं वो यहाँ पर एक एक फ्लेवर चेक कर रही हैं, उन्हें तो सारे पसंद आए, लेकिन लास्ट में हम उनसे पूछेंगे कि उनका फेवरेट कौन सा है और आप भी कमेंट करके बताइएगा कि आपका फेवरेट फ्लेवर कौन सा है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक शेयर कर दें। और चलिए इनसे जानते हैं यहाँ पर इन्हें कौन सी lassi सबसे ज़्यादा पसंद।
तो
इन्हें रूह अफ़ज़ा वाली जो lassi है वो सबसे ज़्यादा पसंद आई है। आप भी ट्राई करें और अपना फीडबैक दें।